हेलो फ्रेंट तो आप सभी का स्वागत है डीजी सेटिप से व्लॉक्स में तो फ्रेंट मेरा नाम है संके सिंग राजपूत और आप देखरें डीजी सेटिप हैं व्लॉक्स तो फ्रेंट आज हमें एडिट करने वाद लेए डीडी बॉलेरो पिकप चलिए शुरू करते हैं हम आपको सबसे फेले अपना पिक्सल अब जो है उससे आपर उपन कर लियना है पिक्सल अब उपन कर लेने आपको 100 कर लेनी है फ्रेंट अब हमें प्लस अलाइकम पर चल जाना है और फ्रॉम गैलरी पर जाकर जो हमारी पीकप की जो विंड्शिल्ड है उस पर हम यह वाली जो पेंजी इमेजे इसे यहाँ पर अपलाई करने वाले हैं तो फ्रेंट अब हमें इस पेंजी इमेज को करने हैं हुआ है हुआ है हुआ है हमारी जो पीकप के जो फ्रंट जो फ्रंट साइड है और यहां पर इडिट हो जुकी है जो हमारा पीकप के बैक सेड़ का जो पार्ट है वह हम उन बाइवन यहाँ पर आड़ करने वाले है यह जो फ्रेम है इस फ्रेम को हमें यहाँ पर आड़ कर लेना है फ्रेंट अब हमें फिर एक बाइप प्लस लेकम पर चल जाना है और फ्रॉम गैलरी पर जाकर हमें वन बाइवन इस फ्रेम की इमेजे से यहाँ पर हो चुका है अब हमें सिंप्ले लेरोले option पर चले जाना है यह जो हमारी 3पेंजी इमेज से इन्हें हमें simply merge कर लेना है हमारी जो पेंजी इमेजे से वह यहाँ पर merge हो चुकि है इस image को हमें send to backward कर देना है तो friend अब हमारे जो बॉलेर को पीकप ही वह रेडिक हो चुकी है friend अब हमें layer election पर जाकर सभी png images को यहाप पर add कर लेना है तो friend यहाँ पर हमारे सभी png images select हो गई है अब हमें इससे merge का दे रहे है तो friend अब हमारे जो pick up ही प्रेंट अभू आपकर हमस्तर इस तरह से साइज बाठा लेंगे और इस पीकप को हम कुछ इस तरह से पोजिशन कर देंगे तो फ्रेंड एफ में शियर अल्यपंशन प्रेक्ट कर देना है और रॉट्स को हवेरें हाइब करकर इसमेच को से वट गालरी कर देना है यहां पर तो फ्रेंट्स आपको यह वीडियो कैसे लगा यह हमें चार्ट सेक्षिन में जरू बता है और अगरे चानल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब कर देजिए तुझे लिए मिलते हैं अगले वीडियों में तब ते के लिए गुडबाई